फ्रेंड, आज हम बनाएंगे दो प्रकार का पूरी, Aloo Puri और बीटरूट के पूरी। आप सभी जानते हैं बीटरूट हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है, लेकिन बच्चे खाना नहीं चाहते हैं। फ्रेंड डोंट वरी, बच्चे खा लेंगे अगर आप पूरी बना लेंगे तो। तो चलिए शुरू करते हैं पूरी बनाना। पूरी बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर दो आलू। देखिए ये लगभग 200 ग्राम है और ये 200 ग्राम बीटरूट है। ये एक बड़ा बीटरूट का आधा, इसे मैंने उबाल के लिए है। तो आलू को अभी हम साफ़ करके ले लेंगे। तो देखिए आलू को हमें घीस के लेना है, ग्रेट करके, चाहे तो आप हाथ से भी मैश करके ले सकते हैं। घीस के लेंगे तो अच्छा इसका सॉफ्ट बन जाएंगे और आटा के साथ अच्छे तरह मिक्स हो जाएंगे। आटा के साथ आपको अच्छे तरह मिक्स करना है, अदरवाइज़ पूरी बेलने में दिक्कत आ जाएगा। तो मैं घीस के लेती हूँ। दोनों आलू को मैंने यहाँ पर घीस के लिया है। यहाँ पर हम ऐड कर देंगे आटा, गेहूँ के आटा यहाँ पर Two cup लिया है हमने। इसमें हम ऐड कर देंगे नमक स्वाद के अनुसार और यहाँ पे ऐड कर देंगे लाल मिर्ची पाउडर हाफ टी स्पून, हल्दी हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून और यहाँ पे धना पाउडर वन टीस्पून और ऐड कर देंगे Ajwan हाफ टी स्पून। देखिए यहाँ पर हम जीरा नहीं डालेंगे, जीरा डालेंगे तो फिर से पूरी बेलने में दिक्कत आ जाएगा, इसलिए हमने जीरा पाउडर डाले हैं। यहाँ पर हरी मिर्ची पेस्ट हाफ टी स्पून और बारीक कटा हुआ धनिया वन टीस्पून। देखिए ये जो धनिया हमने काटे हैं ये बिल्कुल पत्ता पत्ता लिया है, इसको हम अच्छे तरह मिक्स कर देंगे। देखिए इस पूरी को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है। देखिए ये लगभग आटा आलू के साथ ही हो गया, मिक्स हो गई। तो इसमें हम बिल्कुल थोड़ा पानी ऐड कर देंगे जितना चाहिए। देखिए मैंने चार पाँच टेबल स्पून पानी लिया है और इसमें ऐड कर देंगे टू टीस्पून तेल। तेल डालने के बाद हम इसे अच्छे तरह मिक्स करेंगे और इसे एकदम सॉफ्ट बनाना है आपको, हाथ से अच्छे तरह मसल मसल के। और हम रख देंगे इसे दस पंद्रह मिनट के लिए। देखिए ऐसे ही मसलना है, जितना आप अच्छा मसल के रखेंगे उतना ही अच्छा सॉफ्ट पूरी बनेंगे और फूले फूले बनेंगे। तो हम डब्बा में बंद करके रखेंगे। ये देखिए ढक्कन वाले डब्बा लिया है मैंने, उसे रख देंगे हम। और इसी बर्तन में ही हम बीटरूट का भी आटा बना लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने बीटरूट को साफ़ करके यहाँ ग्राइंड करके लिया है। ग्राइंड करके ही लेना है, बीटरूट को घिस के नहीं लेना है। इसमें देखिए हम थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और ये भी हम धो के ले लेंगे। और बीटरूट के आटा में हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। यहाँ पर हमने लिया है Two cup गेहूँ के आटा। और देखिए यहाँ पर जो मसाला हमने पहले डाली वही ऐड कर देंगे, नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी हाफ टी स्पून, लाल मिर्ची पाउडर वन टीस्पून।
धनिया पाउडर वन टीस्पून, जीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून और यहाँ पे ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून हरी मिर्ची पेस्ट और धनिया, हरा धनिया। और यहाँ पे हम थोड़ा Ajwan भी डालेंगे, एकदम थोड़ा सा। ये ऑप्शनल है, डालें तो भी चलता है, नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पर हम देखिए इसे अच्छे तरह मिक्स कर लेंगे और इस आटा में हम बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करेंगे। आपको मैं दिखाती हूँ, जो थोड़ा पानी हमने ऐड किए थे उससे ये आटा भीग जाएगा। ये पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने देखिए आपको सीधा सीधा दिखाती हूँ, कोई भी पानी नहीं चाहिए। चाहिए तो आप थोड़ा डाल सकते हैं, आपको लग रहा है ये थोड़ा सा हार्ड है तो थोड़ा डाल लेना। बिल्कुल भी सॉफ्ट भिगोना है, बहुत ही टाइट नहीं भिगोना है, अदरवाइज़ पूरी नहीं फूलेंगे। देखिए इसमें ऐड कर देंगे तेल। यहाँ पर मैं टू टीस्पून तेल लिया है। तेल डालने के बाद एकदम शाइनी बन जाएँगे। देखिए स्मूथ और शाइनी हो गए और ये एकदम नेचुरल कलर है। आपको लग रहा है जैसे कि कोई कलर डाला है, लेकिन यहाँ पर कोई कलर नहीं डाला है। तो हम इसे रख देंगे ट्वेंटी मिनट के लिए साइड में और हम पूरी पहले बना लेंगे आलू का। तो देखिए आलू का पूरी का हमारा आटा रेडी हो गया है। हम छोटे छोटे गोल ले लेंगे, इसमें से थोड़ा मसल के लेंगे पहले। और देखिए आटा कितना शाइनी है। आप चाहे तो बड़ा भी बना सकते हैं, मीडियम भी बना सकते हैं। तो देखिए ऐसे मीडियम साइज़ का मैंने लिया है, यहाँ पर चार पाँच ले लेंगे। बाकी आटा को आपको ढक्कन डाल के ही रखना है, अदरवाइज आटा सूख जाएँगे। यहाँ पे मैं थोड़ा सा तेल लगा लेती हूँ बेलन के भी। देखिए थोड़ा तेल ज़्यादा पड़ गया है, कोई बात नहीं, पूरी को तेल चलती है। हम इसे बेल लेंगे। इसे ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं करना है, मीडियम साइज़। देखिए फ्रेंड, मेरे चैनल में बहुत सारी पूरी का रेसिपी है, आप चाहे मेरे चैनल का विज़िट कर सकते हैं तो आप ज़रूर मेरे चैनल का विज़िट करें। मैं यहाँ पर तीन चार पूरी बना लेती हूँ। और रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने चार पूरी बना लिया है और यहाँ पर पूरी का तेल हमेशा गर्म होना चाहिए। देखिए तो चेक कर लेना तेल हमेशा, ये गर्म हो गया देखिए। और पूरी डालते ही ये ऐसे ही बबूल आना चाहिए तो पूरी अच्छी तरह फूलेंगे। पहले पूरी को ही आपको थोड़ा हिलाने की ज़रूरत पड़ती है। देखिए ये कितना अच्छा फूल जाता है। पूरी डालते समय दो चार बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपकी सभी पूरी इसी तरह ही फूलेंगे, बिल्कुल भी आपकी पूरी ऐसे चिपके हुए नहीं बनेंगे। तो देखिए ये कितना सुंदर फूल गया है, इसे हम साइड में रख देंगे। मैं और एक पूरी तल के दिखाती हूँ। ताकि देखिए कभी पहले पहला फूलता है तो दूसरा फूलता नहीं है, लेकिन इसी प्रकार के आप बनाएंगे तो सभी पूरी आपका फूल जाएंगे। देखिए ये भी कितना अच्छा फूला है और इसे हमें थोड़ा सा फ्राई करके लेना है, गोल्डन फ्राई।
तो देख सकते हैं आप फ्रेंड कितना झटपट बन गया है ये दोनों पूरी। और इसी तरह मैं चार पांच फ्राई करके लेती हूँ। अभी हम बीटरूट का ले लेंगे और इसे भी हम थोड़ा सा मसल के लेंगे। आटा हमेशा स्मूथ होना चाहिए तो ये आपके पूरी फूलेंगे अच्छी तरह। तो देखिए यहाँ पे भी मैं चार पांच गोल ले लूँगी मीडियम साइज़ का। और देखिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और बहुत ही हेल्दी है, इससे आपके ब्लड बढ़ जाता है। बच्चों को खिलाना ज़रूरी है तो आप ज़रूर बनाएं और बच्चों को खिलाएं। बच्चों को खिलाने के लिए आप हरी मिर्ची को स्किप कर सकते हैं क्योंकि हरी मिर्ची थोड़ा सा तीखा रहता है। और लाल मिर्ची पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्ची डाल सकते हैं, उसे बच्चों को कोई तकलीफ़ नहीं होंगे। तो मैं बेल के लेती हूँ। और ये पूरी बेलना बहुत ही आसान है देखिए, क्योंकि हमने मिक्सर से ग्राइंड की थी तो ये बहुत ही आसान हो गया है बेलने में, कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। और कितना स्मूथ हुआ है देख सकते हैं आप, एकदम शाइनी पूरी बनेंगे इसका। मैं चार पांच बना लेती हूँ। अभी हम फ्राई करेंगे। सेम प्रोसेस से हमें फ्राई करना है। तेल गर्म होना चाहिए। देखिए बहुत ज़्यादा तेल गर्म हो गया है तो आप थोड़ा सा फ्लेम को मीडियम करें, इसका भी ध्यान रखें। तो देखिए ये पूरी भी इतना एकदम फुगा जैसे फूल रहा है। हम इसे भी अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे, गोल्डन फ्राई अच्छी तरह फ्राई करना है दोनों तरफ से। देखिए कितना सुंदर है। तो ये फ्राई हो गया है, हम इसे भी निकाल लेंगे। और इसी तरह मैं सभी पूरी को रेडी करके लेती हूँ। तो फ्रेंड रेसिपी पसंद आई तो कमेंट करके ज़रूर बताना आगे आपको कौन सा रेसिपी देखना है। मैं आपके पसंद के हिसाब से ही रेसिपी बनाया करूँगी। और दोस्तों के साथ ज़रूर ज़रूर शेयर करें फ्रेंड। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना फ्रेंड। देखिए ये सभी पूरी इसी तरह अच्छे तरह फूल रहा है। तो आपको फूगी फूगी पूरी बनाना चाहिए तो मेरे चैनल का विज़िट करें और मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। तो मैं पूरी को निकाल लेती हूँ फ्रेंड। तो फ्रेंड अभी मैं सभी पूरी को फ्राई करके लूँगी। देखिए मेरा पूरी हो गया है तो मैं सर्व करने के लिए लूँगी। तो आप इसी तरह ही सभी पूरी को बना के ले। और देखिए ये पूरी को आप किसी भी सब्जी, ग्रेवी वाली सब्जी के साथ, अचार, केचप के साथ भी आप खा सकते हैं। तो फ्रेंड फिर मिलेंगे और एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।